तो ठीक है, तो आज का ये फर्स्ट लेक्चर होने वाला है जिसके अंदर हम पढ़ने वाले हैं Kepler's law of planetary motion. तो केपलर्स के बेसिकली तीन लॉज थे planetory motion पर, तो वो आज हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो ये लेक्चर नंबर वन है, लेक्चर नंबर वन, ठीक है, gravitation लेक्चर नंबर वन। तो kepler एक साइंटिस्ट थे तो जिन्होंने planetory motion पर लॉ निकाले हैं। तो वो लॉ क्या है तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा। तो पहले सुनो, पहले के ज़माने में, बहुत पहले के ज़माने में आ, बहुत सारे लोग ये मानते थे कि जो हमारी अर्थ है तो वो एक जगह पर स्टेबल है, मतलब ये जो पूरा यूनिवर्स है उसमें हमारी अर्थ स्टेबल है और सन जो है ना वो अर्थ को ऐसे रोटेट कर रहा होगा, इसलिए हमें ये डे एंड नाइट ऑकर होता है तो ये हमें दिखाई देता है। फिर उसके बाद कुछ साइंटिस्ट ने कहा कि ये गलत है, शायद गैलीलियो थे, तो उन्होंने बोला कि हाँ हमारी अर्थ सन को रिवॉल्व करती है। और फिर जो भी साइंटिस्ट ने बोला कि अर्थ सन को रिवॉल्व करती है, तो सबने ये माना कि जो हमारी अर्थ है, सपोज यहाँ पर सन है, यहाँ पर सन है, और फिर अगर अर्थ रिवॉल्व कर रही है तो एक ऐसे सर्कुलर डायरेक्शन में, एक सर्कुलर ऑर्बिट में रिवॉल्व कर रही होगी। अगर अर्थ यहाँ पर है तो इसका डिस्टेंस, अगर हमने इस पॉइंट को ए माना तो ये सन से तो इसका डिस्टेंस, और इस पॉइंट को बी माना तो ये जो होगा ना ये डिस्टेंस इक्वल होगा, S B is equal to S है। अगर कोई सर्कुलर ऑर्बिट होता है तो उसमें अगर सन सेंटर में है, कोई ऑब्जेक्ट सेंटर में है, तो उसका डिस्टेंस पूरे ऑर्बिट में सेम ही होगा, कितना भी सर्कुलर वो घूम ले। समझिए नहीं, पहले के लोगों को क्या लगा लगता था कि जो हमारा सन है, सन को अर्थ रिवॉल्व कर रहे हैं, हाँ यहाँ तक तो ठीक है, बट उनको ये लगता था कि जो सन है हमारा वो एक सेंटर में है हमारे ऑर्बिट के, जो अर्थ रिवॉल्व कर रहा ना उस ऑर्बिट के सेंटर में सन है, तो ऐसा लोगों को लगता था। मुझे भी आ, मुझे भी ये पता नहीं था, कुछ दिन कुछ महीनों पहले ही मुझे पता चला कि अर्थ ऐसा भी होता है कि कोई Kepler's Law करके है। तो सुनो, kepler एक साइंटिस्ट थे तो, तो उन्होंने इसको गलत किया। kepler भी यही मानते थे कि आ, शायद अर्थ जो है ना वो सर्कुलर ऑर्बिट में घूमती है, बट उन्होंने कुछ रिसर्च की और फिर उनको ये पता चला कि नहीं, हमारी जो अर्थ है उसका ऑर्बिट सर्कल नहीं है, उसका ऑर्बिट है इलिप्टिकल। ये देखो, इलिप्टिकल एक ऐसा शेप होता है जो कि सर्कल दिखता है पर होता नहीं है, मतलब क्लोजेस्ट टू सर्कल।
मतलब अगर हमने माने कि इसमें दो एक्सिस हैं जो कि परपेंडिकुलर टू ईच अदर है, सपोज ये स्मॉलर एक्सिस यहाँ से यहाँ तक और दूसरी एक्सिस है इसको परपेंडिकुलर टू ईच अदर, ठीक है, इतना समझ गए। तो अगर ये दो axis perpendicular to each other है तो जो सबसे छोटी एक्सिस होगी, छोटी एक्सिस होगी, अगर हमने इसको नाम दे दिया ए बी सी डी, तो देखो यहाँ पर छोटी एक्सिस क्या है, ए बी, ए बी एक स्मॉलर एक्सिस है, तो उसको Kepler ने नहीं, उसे हमें आ, हम उसे कहते हैं माइनर एक्सिस। छोटी एक्सिस जो होती है उसे हम कहते हैं माइनर एक्सिस, और बड़ी एक्सिस ये डी सी जो है, ये जो एक्सिस डी सी है तो उसे हम कहेंगे मेजर एक्सिस। मेजर माइनर ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो Kepler ने हमें ये बताया कि जो हमारी अर्थ सन को रिवॉल्व कर रही है तो वो एक सर्कुलर डायरेक्शन में नहीं है, सर्कुलर ऑर्बिट में नहीं है, वो एक एलिप्टिकल ऑर्बिट में है। इतना ये फर्स्ट लॉ हमें प्रूव करता है। और सुनो और सुनो और बातें हैं इसमें डिस्कस करने के लिए। अभी उन्होंने बता दिया कि एक इलिप्टिकल ऑर्बिट में अर्थ रिवॉल्व कर रही है सन को, बट अभी इलिप्टिकल ऑर्बिट में है क्या ऐसा? तो सुनो, आ, उन्होंने बोला कि जो हमारा इलिप्टिकल ऑर्बिट है ना, तो उसमें जो मेजर एक्सिस होती है, मेजर एक्सिस बड़ी वाली एक्सिस, ये हमने ए बी मान ली मेजर एक्सिस, ठीक है। तो इस मेजर एक्सिस पे दो ऐसे पॉइंट हो गए जिसको हम फोकस कहते हैं। लेट सपोज यहाँ पर एक पॉइंट है एफ वन और यहाँ पर पॉइंट है एफ टू। शायद आपने कभी मेरा वो वीडियो देखा है, वो हमने कॉनकेव लेंस उसके बारे में बात की थी, कॉनकेव लेंस, कॉनकेव मिरर, तो उसमें हमने फोकस का यूज़ किया था। वैसा ही इस ऑर्बिट में भी एक फोकस, दो फोकस होते हैं, सॉरी दो फोकस होते हैं। तो अगर तो अगर उन्होंने बोला है, Kepler भाई साहब ने बोला है कि जो हमारा अर्थ रिवॉल्व कर रहा है सन को, तो इसका मतलब है, इसका मतलब है कि सन इन दोनों में से कौन से भी एक फोकस में हो सकता है अर्थ के, समझे? सपोज सपोज ये जो आप देख रहे हो ना, ये सरकमफरेंस इसका, तो आप मान लो कि ये जो अर्थ है ना वो इस ऑर्बिट में मूव करती है, अर्थ इस ऑर्बिट में मूव करती है, तो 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 ये दो फोकस जो है ना वो इस ऑर्बिट के हैं। तो हमने बोला कि जो सन है ना तो शायद वो इस फोकस में होगा या इस फोकस में, इसीलिए ही अगर कोई ऑब्जेक्ट, अगर कोई ऑब्जेक्ट बहुत बड़ा जायंट ऑब्जेक्ट था इसके फोकस में आता है तो अर्थ उसका रिवॉल्यूशन करेगी, समझे? समझे शायद, आई होप सो। बस आ, देखो अगर इसके फोकस में कोई बड़ा ऑब्जेक्ट आता है, जैसे कि सन, सन का मास बहुत बड़ा है, तो सन इसके फोकस में है इसलिए अर्थ उसको रिवॉल्व करती है, समझे यहाँ तक? तो यही हमारा है first law of planetary motion Kepler's का। स्टेटमेंट लिखा के दूं, शायद आपके बुक में होगी तो भी देख लो। All the planets revolve around the sun in the different elliptical orbits and the sun is located one of the focus of orbit. This is law, uh, this is known as the law of orbit. देखो कुछ उतना हार्ड नहीं है। All the planet planets revolve around, मुझे लगता है आपको स्टेटमेंट नहीं लिख के देनी चाहिए क्योंकि टाइम उतना है नहीं अपने पास, आपके पास ही नहीं होगा क्योंकि वीडियो, ठीक है। सो सेकंड लॉ की तरफ बढ़ेंगे। सेकंड लॉ है हमारा a planet revolve around the sun in such way the line joining the sun and the planet cover the equal area in equal interval of time. तो इसमें हमें क्या दिया है, थोड़ा एडवांस फर्स्ट लॉ से। तो हमने फर्स्ट लॉ में सीखा कि एक ऑर्बिट है, एक ऐसा ऑर्बिट है, उसके बीच में, बीच में नहीं, एक फोकस में है सन। इस पॉइंट को हम मानेंगे एस, मतलब एस को मैंने सन से डिनोट किया है, तो ठीक है। तो अभी सेकंड लॉ हमारा कहता है कि जो हमारा ऑर्बिट है, सुनो मैं दिखा दूंगा यहाँ पर, अगर हमारी अर्थ, अर्थ है यहाँ पर, फिर उसके बाद कुछ मिनट, कुछ महीनों के बाद यहाँ पर जाती है अर्थ, नाम दूंगा अलग अलग, इसको नाम दे दिया ए, इसको नाम दे दिया बी, इसको नाम दे दिया सी। तो हमारा ये जो थर्ड लॉ कहता है कि a planet revolve around the sun in a such way that the line joining the sun and the planet cover equal area in equal interval of time. तो ये समझने से पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि देखो, अगर हमारे पास एक सर्कल है, एक सर्कुलर ऑर्बिट है, और उसके बीच में अगर सन है, सेंटर उसका सन है, तो आ, पूरा जो सरकमफरेंस है, सेंटर से तो सरकमफरेंस की दूरी हर, हर पोजीशन से सेम रहेगी। जैसे कि इस पोजीशन से ही सेम रहेगी, इस, इसका और इसका सेम रहेगा। क्या है ये, एक रेडियस है। बट, बट, बट अगर हम बात करें इलिप्टिकल ऑर्बिट की, इलिप्टिकल ऑर्बिट में तो अलग अलग होता है। जैसे कि मैंने मान लिया इस फोकस से तो इसकी दूरी, इसका जो डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस अगर मानिए एफ, तो एस एंड एफ जो डिस्टेंस है वो एस, इसको नाम दे दिया क्यू, तो ये दोनों का डिस्टेंस और ये दोनों का डिस्टेंस बहुत डिफरेंट आएगा। हाँ, यहाँ पर कुछ पोजीशन होती है जहाँ पर डिस्टेंस सेम हो आ, रहता है, जैसे कि ये एस सी मान लिया और यहाँ पर कोई पॉइंट दिया तो उसका डिस्टेंस सेम हो सकता है, बट यहाँ पर सभी डिस्टेंस, सभी का लेंथ सेम नहीं होता, ठीक है, इतना समझ गए। तो सेकंड हम लॉ हमारा ये कहता है कि सपोज हमारे पास सन है, जो भी सभी प्लैनेट सन, सन को रिवॉल्व कर रहे हैं such way that the line joining the sun, तो एक लाइन जो सन को ज्वाइन कर रही है, सपोज एस सी एक लाइन है, एस बी एक लाइन है, एस ए एक लाइन है, ये हमने मान लिया, और एक दे देंगे जिसको नाम दे देंगे डी और एस डी, ये तीन लाइन है। अभी सबको पता है कि एक इलिप्टिकल ऑर्बिट है, इसीलिए so S A, the length of S A will be different from S B, तो ये सबका लेंथ, इन सबकी लेंथ डिफरेंट होगी, इतना सबको पता है, ठीक है। तो अभी Kepler सर, Kepler हमें बताते हैं कि इसमें जो एरिया होगा, इसमें जो एरिया है, जैसे कि मैंने मान लिया एस डी सी, इसका जो एरिया होगा ये, तो ये इक्वल होगा इससे, ये इक्वल होगा इससे। तो बस सुनो, इसमें एक कंडीशन है, इसमें एक कंडीशन है, आप कोई भी पॉइंट ले लो, कोई भी पॉइंट, बट बट कहाँ पर होना चाहिए, तो ये जो डिस्टेंस है ना, तो ये सेम इंटरवल ऑफ टाइम, जैसे कि अगर अर्थ यहाँ से मूव कर रही है, इस रिवॉल्यूशन में मूव कर रही है अर्थ, तो इसका डिस्टेंस जो है वो कैसे मेजर करेंगे हम, टाइम पीरियड से। जैसे कि मैंने मान लिया इतना डिस्टेंस अर्थ ने तीन महीने में कवर किया, फिर उसके बाद और तीन महीने में और तीन महीने में, ऐसे हमने टाइम से कैलकुलेट किया कि अर्थ की पोजीशन यहाँ पर सब जगह पर इक्वल होनी चाहिए। Length of A B is equal to the length of B C and length of B C is equal to length of C D, ऐसा आप मान सकते हो, ठीक है। तो Kepler ने कहा था कि जो एरिया होगा, जैसे कि एस डी सी या एस सी डी, तो इसका ये जो एरिया होगा, सुनो, S D C is equal to the area of S C B, S C B, और एस सी बी का भी एरिया क्या होगा ये। अगर आप यहाँ पर भी कोई पॉइंट लेते हो और लाइन ड्रॉ करते हो तो भी उसका एरिया सेम रहेगा। यही हमारा सेकंड लॉ है, बट यहाँ पर टाइम इंटरवल सब में सेम होना चाहिए, ठीक है। बढ़ेंगे थर्ड लॉ की तरफ। हमारा थर्ड लॉ है, if a period of sorry a square period of a revolution of a planet around the sun, t square is directly proportional to the cube of average radius of a planet orbit r cube. तो सुनो, the square of period of revolution of a planet around the sun, तो square period of a planet revolve around the sun. देखो अभी हमारा अर्थ का ही समझ लो कि हमारी अर्थ सन को रिवॉल्व कर रही है, सन को रिवॉल्व कर रही है, तो उसका रिवॉल्यूशन पूरा ऑर्बिट कंप्लीट करने के लिए उसको कितना टाइम लगेगा, तो इसके लिए हमारे पास फॉर्मूला है, the square of the period of a revolution of a planet around the sun, t square is directly proportional to the cube of average radius of a planet. देखो अभी एलिप्टिकल ऑर्बिट है ना, तो उसमें रेडियस नहीं होता क्योंकि वो एक सर्कुलर पाथ है ही नहीं, तो उसमें रेडियस नहीं होता, बट उसमें एवरेज रेडियस मान सकते हैं हम। एवरेज रेडियस का टॉपिक थोड़ा डिफरेंट है, कभी और बात करेंगे। तो एवरेज रेडियस उसमें मान सकते हैं। तो अगर हमें ये फाइंड करना है कि अगर कोई प्लैनेट सन को रिवॉल्व कर रहा है या कोई स्टार को रिवॉल्व कर रहा है, तो उसकी ऑर्बिट हमें पता है, बट वो कितना टाइम लेगा उसको पूरा रिवॉल्व करने के लिए, तो इसके लिए हमारे पास एक फॉर्मूला है जो कि है t square is directly proportional to r cube. R cube जो है ना उसका एवरेज रेडियस है, एवरेज रेडियस, रेडियस नहीं है, एवरेज रेडियस। यहाँ पर लिख दूँ एवरेज रेडियस, ठीक है। और यहाँ पर टी क्या है, टाइम के लिए स्टैंड होता है T square. I hope so यहाँ तक आपको समझा होगा। और देखो यहाँ पर कांस्टेंट भी होता है एक, प्रोपोर्शनलिटी ये जो है ये कांस्टेंट के लिए है। आई होप सो टाइम कितना हुआ है, ठीक है, तो 14-15 मिनट के आसपास हो गए हैं। आई होप सो आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। If you like this video then subscribe to this channel. और ये लेक्चर नंबर 1 था। लेक्चर नंबर 2 के अंदर हम लाएंगे न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटेशनल, वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, इससे भी ज़्यादा। अगर आपको ये वीडियो समझ में नहीं आया, ये लेक्चर समझ में नहीं आया, तो प्लीज़ कमेंट करना, फिर से बनाने की कोशिश करेंगे। Thank you and good bye.